Hello friends, VFX magic channel में आप लोग का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे कैसे आप अपने फुटेज पे वॉल्यूम रेज को यूज़ कर सकते हो। तो ये मेरे पास एक सिंगल फ़ोटो है। तो यहाँ पे आप देखिए कि जो लाइट का सोर्स है ये विंडो विंडोज़ है, राइट? तीन विंडो है। तो यहाँ से लाइट का जो सोर्स है ये आपको दिखाई देगा। तो हमें ऐसा दिखाना है कि ये तीनों विंडो से लाइट एमिट होके अंदर आ रहा है। तो ये फॉर एग्जांपल आप सोच लो कि ये थोड़ा सा डस्टी रूम है, तो यहाँ पे थोड़ा सा डस्ट उड़ रहा है, ऐसा हमें ये दिखाना है। और यहाँ पे अंदर बाहर से ऐसे रेज आ रहा है, ऐसा कुछ दिखाना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक वॉल्यूम रेज लेना पड़ेगा। तो वॉल्यूम रेज जैसे आप लोगे तो यहाँ पे एक डॉट दिखाई देगा। तो ये अगर प्रेस करोगे, अल्फा में देखोगे तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे जो वॉल्यूम रेज का एपिसेंटर है तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। तो इसको आपको ड्रैग करके ऊपर लेके जाना पड़ेगा जहाँ पे आपका लाइट सोर्स है। तो अभी क्या हो रहा है कि मेरा जो रूम का बाउंस लाइट है तो ये काफ़ी जगह पे, अलग-अलग जगह पे है। तो फॉर एग्जांपल सीलिंग भी काफ़ी ब्राइट है, राइट? तो इसीलिए सीलिंग से भी जो रेज है वो एमिट हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग अलग तरीके से भी फिक्स कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल ये वॉल्यूम रेज यहाँ पे है, राइट? तो यहाँ पे थोड़ा सा जो अपना लुमिनेंस टॉलरेंस है तो इसको थोड़ा सा कम कर देंगे तो यहाँ पे वॉल्यूम रेज थोड़ा कम हो जाएगा। लेकिन अभी क्या करना है, फॉर एग्जांपल मुझे रेज जो है तो ऐसा ही चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका जो मास्क है इसको यूज़ करना पड़ेगा। तो मास्क यूज़ करने के लिए पहले एक रोटो नोड लेंगे, मास्क को कनेक्ट कर देंगे यहाँ से, यहाँ से वन प्रेस करेंगे और यहाँ पे एक रोटो ड्रॉ कर लेंगे फटाफट, थोड़ा सा फेडर डाल देंगे, एक मर्ज नोड लेंगे और यहाँ से कनेक्ट कर देंगे। तो अभी क्या है कि हम लोगों ने रोटो कर लिया है और उसके बाद इसको क्या करना है, वॉल्यूम रेज में जाने के बाद यहाँ पे इनेबल मास्क करना है। तो इनेबल मास्क करेंगे तो अपना जो मास्क एरिया है ये थोड़ा सा मैं डाउन कर देता हूँ, तो इसको देख के हमें करना पड़ेगा। तो जितना मैंने मास्क किया है उतना ही एरिया पे ये जो अपना वॉल्यूम रेस है वो दिखाई देगा। तो अभी देखते हैं कि वन बाय वन कैसे इसको फिक्स करना है। तो हमें दिखाना है वॉल्यूम रेज में स्टार्ट थोड़ा सा साइड से ये हो जाएगा। तो हमें बस दिखाना है कि टाइम लैप्स, टाइम लैप्स जैसा कुछ दिखाना है। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि स्टार्टिंग में यहाँ पे रहेगा ये उसका डॉट, उसमें की लगा देंगे और यहाँ पे हंड्रेड फ्रेम और बाय डिफॉल्ट आ रहा है। तो लास्ट फ्रेम में जाएंगे यहाँ पे, लास्ट फ्रेम में जाने के बाद यहाँ पे इसको जो वॉल्यूम रेज का जो डॉट है उसको यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे ऐसे, ठीक है। तो ये जो फ्रेम रेंज है ये आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो अगर सिंगल फ्रेम है। उसके बाद क्या है कि यहाँ पे एज साइज एज ब्लर है, तो इसमें हम लोग अभी चेंज नहीं करेंगे। उसके बाद है कि रेस लेंथ, तो रेस जो लेंथ है इसको थोड़ा कम या ज़्यादा आप कर सकते हो आपके हिसाब से। दूसरा है प्री रे ब्लर, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसको थोड़ा सा जैसे ही आप बढ़ाओगे तो ये थोड़ा सा ब्लरीनेस उसमें आ जाएगा। जैसे कि पूरा लाइन लाइन आ रहा था, अभी थोड़ा सा ब्लरीनेस आ जाएगा। उसके बाद जो है क्वालिटी, क्वालिटी थोड़ा सा हाई रखेंगे, आपके सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है। अगर कम कॉन्फ़िगरेशन वाला सिस्टम है तो इसको लो ही रखना, अभी नहीं तो हाई भी रख सकते हो। तो मैं अभी के लिए सिंगल फ्रेम है तो मैं हाई रख देता हूँ। उसके बाद और एक है फ्लिकर, तो ये फ्लिकर क्या काम करेगा मैं दिखा देता हूँ आपको। तो फॉर एग्जांपल फ्लिकर में हम लोग की लगाएंगे तो ये थोड़ा सा ऐसे वॉल्यूमेट्रिक जो एनिमेशन है वो हमें मिल जाएगा। और यहाँ पे फ्लिकर साइज को भी थोड़ा सा आप चेंज करके देख सकते हो, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट जो रहेगा उसी को अभी हम लोग यूज़ करते हैं। उसके बाद है वॉल्यूम गामा, तो वॉल्यूम गामा जो है उसको आप बढ़ाओगे तो यहाँ पे देखते हैं वॉल्यूम गामा से क्या, सॉरी ये वाला नहीं, ये तो वॉल्यूम गामा से भी हम लोग इसका जो डेंसिटी है रेज का तो उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद है वॉल्यूम गेन, तो वॉल्यूम गेन में सेम ऑलमोस्ट वही काम करता है कि जो इंटेंसिटी है, जो कोर लाइट सोर्स है उसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हो आप, तो ये भी ऑलमोस्ट वही काम करता है। तो ये सब माइन्यूट माइन्यूट एडजस्टमेंट है, तो आपके शॉट के हिसाब से इसको चेंज कर सकते हो। उसके बाद आ गया वॉल्यूम कलर, तो वॉल्यूम कलर यहाँ से चेंज कर सकते हो, लेकिन मेरा जो फर्स्ट प्रेफरेंस रहता है हमेशा आउटर एक ग्रेड नोट यूज़ करना ही सही है। तो इसमें एक ग्रेड नोट भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं वॉल्यूम जो कलर है उसको चेंज करने के लिए। तो इसको हम लोग बाद में छेड़ेंगे, अभी के लिए बाद में बात जो फर्स्ट अपना पैरामीटर्स है उसको चेंज करके देखते हैं। दूसरा चीज़ है रेडियल साइज। तो रेडियल साइज क्या है, जो ये वॉल्यूम का जो साइज है कितना एरिया पे वो इफेक्ट करेगा, तो यहाँ से हम लोग उसको चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जाते हैं तो रेडियल साइज जो है इसको कम या ज़्यादा करके देख सकते हैं। तो देखिए ये रेडियल साइज जैसे जितना बढ़ाएंगे तो उतना ही दूर तक ये जो रेज है वो एमिट होगा। लेकिन इसमें क्या है कि रेडियल साइज जितना आप बढ़ाओगे उतना ही आपका सिस्टम स्लो चलेगा, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान देना है। तो अभी के लिए थोड़ा सा कम रखूँगा मैं।
तो ये सही है। और रेडियल फॉल ऑफ, तो कितना दूर तक ये फॉल ऑफ होना चाहिए, तो इसका भी यहाँ पे आप थोड़ा सा चेंज कर सकते हो। तो बाय डिफ़ॉल्ट वन है तो वन ही रखते हैं अभी। अभी क्या है कि फाइनली हमें क्या करना है कि यहाँ पे जो रेज है, रेज को हमें थोड़ा सा कलर चेंज करना है, करेक्ट। तो यहाँ पे थोड़ा सा येलोइश और वार्म टोन है, राइट। तो इसके लिए ग्रिड में जाएंगे, मल्टीप्लाई में जाएंगे और मल्टीप्लाई में यहाँ पे कलर व्हील लेंगे। कलर व्हील में जाने के बाद थोड़ा सा वार्म टोन यहाँ पे ऐसे डालना है, slightly greenish tint and warm tone. और जो रेज है उसका थोड़ा सा वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं देखने के लिए, नहीं तो बहुत ही लाइट है, दिखाई नहीं देगा, एटलीस्ट कलर मैचिंग के लिए। तो ये ठीक ठाक लग रहा है अभी। उसके बाद एक बार प्ले करके देखते हैं। एक बार मैं प्ले होने के बाद आपको फिर से दिखाता हूँ। तो देखिए ये अपना एक बेसिक सेटअप रेडी हो चुका है वॉल्यूम रेस का। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि जैसे कि टाइम लैप्स हो रहा है, तो वैसा कुछ इफेक्ट हम लोग ने क्रिएट कर लिया है। तो आज का वीडियो में इतना ही था। आज का वीडियो से रिलेटेड आपको कुछ भी अगर डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं आपको ज़रूर हेल्प करने के लिए ट्राई करूँगा। और आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक करना मत भूलिएगा। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.